Welcome to target with SAH. दोस्तों, मैंने 6 फरवरी को एक वीडियो बनाया था। 6 फरवरी 2024 का ये वीडियो है। इसमें आप देख सकते हैं लिखा हुआ है साफ साफ, आचार संहिता से पहले तीन चार विज्ञापन और आएंगे। क्योंकि इस डेट तक तीन विज्ञापन आ चुके थे, ठीक है। तो उसके बाद मैंने ये विज्ञापन ये वीडियो बनाया था और इसमें बताया था तीन चार विज्ञापन और आएंगे। इसके अलावा टेलीग्राम पे मैंने जानकारी दे दी है, UPSSSC से नई भर्ती का विज्ञापन आज पहले ही जानकारी दे दी थी। टारगेट विद SAH, आप लोग इस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, यहाँ पे अपडेट मिलती रहती है। तो जैसे कि जानकारी दी गई थी, एक बार जानकारी फिर से सही साबित हुई है। UPSSSC की तरफ से नई भर्ती का विज्ञापन, चौथा विज्ञापन ये जारी कर दिया गया है पेट 2023 से। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की तरफ से विज्ञापन संख्या चार दो हज़ार चौबीस, ये कनिष्ठ विश्लेषक खाद्य प्रमुख परीक्षा है। ये इसके विज्ञापन की प्रकाशन की तिथि इक्कीस दो दो हज़ार चौबीस और शुल्क जमा प्रारंभ होने की तिथि पंद्रह चार दो हज़ार चौबीस और आवेदन सबमिट करने की अंतिम तिथि पंद्रह पाँच दो हज़ार चौबीस, शुल्क समायोजन में आवेदन से संशोधित तिथि बाईस पाँच दो हज़ार चौबीस। तो जो भी जानकारी दी गई थी आप लोगों को यहाँ पे सही साबित हुई है। बस ये नए नए विज्ञापन आप लोगों को छोटे मोटे देखने को मिलेंगे, बाकी जो विज्ञापनों की जानकारी दे रखा हूँ वो विज्ञापन भी बाद में आएंगे। फिलहाल ये विज्ञापन जो जारी किया गया है इसकी जानकारी यहाँ पे आप लोगों को दे देते हैं बिल्कुल शॉर्टकट में। तो यहाँ पे विज्ञापन संख्या चार ये है और 2024 का ये विज्ञापन है, ठीक है। पेट 2023 से जारी किया गया है। ये कनिष्ठ विश्लेषक खाद्य मुख्य परीक्षा के, के अंतर्गत खाद्य सुरक्षा एवं औषधि प्रशासन लखनऊ के नेतृत्वाधीन कनिष्ठ विश्लेषक खाद्य के 417 पदों पर ये भर्ती विज्ञापन जारी किया गया है। तो यहाँ पे इस विज्ञापन के संबंध में जो मेन मेन चीज़ें हैं उसके बारे में जानकारी लेते हैं। तो ये पेट 2023 से जारी किया गया है, ठीक है। पेट 2023 का आपके पास स्कोर कार्ड होना चाहिए, तभी आप लोग इस भर्ती में आवेदन कर सकेंगे। ऑनलाइन ही आवेदन मांगा जाएगा, UPSSSC की वेबसाइट के थ्रू कर सकते हैं आप लोग इसमें आवेदन। आवेदन कर आवेदन की जो प्रक्रिया है वो आप लोग जानते ही हैं। होम पेज पे UPSSSC की वेबसाइट पे होम पेज पे जाना है, लाइव एडवर्टाइजमेंट सेगमेंट में फिर डाउनलोड व्यू करके जो भी एप्लीकेशन की प्रोसेस है उसमें आप लोग कर सकते हैं आवेदन। यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है, अभ्यर्थियों से अपेक्षा की जाती है कि वह विज्ञापन को सावधानीपूर्वक पढ़ें और भली भांति समझ लें कि वे विज्ञापित पदों की हेतु अवांछित अनिवार्य अर्हता, शैक्षिक व अन्य अर्हताएं धारित करते हैं तथा निर्धारित आयु सीमा के अंतर्गत आते हैं। अभ्यर्थी विज्ञापन में उल्लिखित निर्धारित अर्हता एवं शैक्षिक योग्यता धारण करने पर ही आवेदन आवेदन पत्र भरने की प्रक्रिया प्रारंभ करें। अभ्यर्थियों को आवेदन की अंतिम तिथि पंद्रह पाँच दो हज़ार चौबीस तक संबंधित आवश्यक अनिवार्य अर्हता, शैक्षिक व अन्य अर्हता तथा तत्संबंधी प्रमाण पत्र धारित करना अनिवार्य है। तो यहाँ पे की जो अर्हता मांगी गई है वो पंद्रह पाँच दो हज़ार चौबीस तक मांगी गई है, ठीक है। जो अंतिम तिथि है इसमें अपीयर्ड वाले नहीं कर पाएंगे, जो भी इसमें योग्यता मांगी गई है, एलिजिबिलिटी मांगी गई है, उसके बारे में आगे बात करेंगे। तो ये कंप्लीट होनी चाहिए पंद्रह पाँच दो हज़ार चौबीस तक, ठीक है। आरक्षण आपकी कैटेगरी के हिसाब से मिल ही जाएगा, वो सब नियम वही हैं। आवेदन प्रक्रिया संबंधी निर्देश यहाँ पे दिए गए हैं, आप पेट के थ्रू लॉगिन कर सकते हैं आवेदन करने के लिए, ठीक है। व्यक्तिगत विवरण या फिर ओटीपी के आधार पे आप लोग इसमें आवेदन कर सकते हैं, दोनों ऑप्शन मिलेंगे। आवेदन पेट 2023 के थ्रू होंगे और यहाँ पे जैसे जो कुछ मांगा गया हो वहाँ पे फुल डिटेल भर के आप लोग भर सकते हैं। फ़ोटो हस्ताक्षर कैसे अपलोड करना है ये तो आप लोगों को पता ही होगा। घोषणा ये से प्रोसीड ये सब आपको पता ही है। मेन चीज़ ये है कि proceed to payment to of fee and final submit पर क्लिक करना होगा आप लोगों को। फाइनल सबमिट जब तक नहीं करेंगे तब तक आप लोगों का आवेदन पूर्ण नहीं माना जाएगा। इसी तरह पेट में बहुत से छात्र रह गए थे, बता रहे थे, तो आप लोग जब अगर इसका फॉर्म अप्लाई करें तो फाइनल सबमिट ज़रूर करना, ठीक है। फीस भुगतान की बात करें तो यहाँ पे फ़ीस लगेगी आप लोगों की पच्चीस रुपये जैसे कि लगती है, ठीक है, पच्चीस रुपये लगेगी। इसके बाद शॉर्ट लिस्ट होने के बाद आप लोगों को अलग से फ़ीस देनी होगी। फॉर्म का प्रिंट आउट लेके रख लें। इसके अलावा आवेदन पत्र में संशोधन की डेट जो है वो दी गई है ऊपर, और नीचे कैसे क्या भरना है ये सब दिया गया है। पदों के विवरण की बात करें तो पदों का विवरण यहाँ पे टेबल दे दी गई है। खाद्य सुरक्षा एवं औषध प्रसाधन प्रशासन उत्तर प्रदेश लखनऊ कनिष्ठ विश्लेषक खाद्य की ये पद है। अनारक्षित एक सौ अड़सठ सतासी हैं अनुसूचित जाति के, सात अनुसूचित जनजाति के, अन्य पिछड़ा वर्ग एक सौ चौदह, इकतालीस हैं, ई डब्ल्यू एस के चार सौ सत्रह हैं और ये अस्थायी पद हैं, ठीक है, जो कि बाद में स्थायी हो ही जाते हैं, आप लोग जानते हैं। इसके अलावा ये क्षैतिज आरक्षण की टेबल है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। भूतपूर्व सैनिक की बात करें तो यहाँ पे बीस और महिला के तिरासी पद और उत्कृष्ट खिलाड़ियों के आठ पद, ये सब आरक्षण दिया गया है, आप लोग इसको देख सकते हैं, ठीक है। आरक्षण संबंधी जो प्रावधान है आप लोगों को पता ही होंगे, जो कि आपको कैटेगरी के हिसाब से होते हैं, ठीक है, इसको आप लोग चाहें तो पढ़ सकते हैं। Are main चीज़ है अर्हता। अर्हता की बात करें तो अनिवार्य अर्हता जो शैक्षिक है, उत्तर प्रदेश खाद्य सुरक्षा एवं औषध प्रशासन विभाग विश्लेषण खाद्य एवं औषध प्रयोगशाला सेवा नियमावली 2017 जैसा यथा संशोधित उत्तर प्रदेश खाद्य सुरक्षा एवं औषध प्रशासन विभाग विश्लेषण खाद्य एवं औषध प्रयोगशाला सेवा प्रथम संशोधन नियमावली 2020 के अनुसार सेवा में कनिष्ठ विश्लेषक खाद्य के तद पद पर सीधी भर्ती के लिए अभ्यर्थी के पास भारत में विधि द्वारा स्थापित किसी विश्वविद्यालय में रसायन विज्ञान या जैव रसायन विज्ञान या सूक्ष्म विज्ञान, सूक्ष्म जीव विज्ञान या डेयरी रसायन विज्ञान या खाद्य प्रौद्योगिकी या फिर खाद्य और पोषण में स्ना स्नातकोत्तर उपाधि अथवा भारत में विधि द्वारा स्थापित किसी विश्वविद्यालय में पशु चिकित्सा विज्ञान से उपाधि अथवा सरकार द्वारा उसके समकक्ष मान्यता प्राप्त कोई अर्हता होनी चाहिए। तो ये अर्हता यहाँ पे स्पष्ट लिखी हुई है, इसको आप लोग पढ़ सकते हैं। अधिमानी अर्हता की बात करें तो यहाँ पे प्रादेशिक सेना में न्यूनतम दो वर्ष की अवधि तक सेवा की हो और राष्ट्रीय कैडेट कोर बी प्रमाण पत्र मांगा गया है। आयु की बात करें तो यहाँ पे मिनिमम एज मांगी गई है 21 और मैक्सिमम 40, ठीक है। चयन का आधार जो है आपकी मुख्य परीक्षा होगी, जो कि पंद्रह गुना स्टूडेंट बुलाए जाएंगे, पेट में पंद्रह गुना ही बुलाए जाते हैं, ठीक है। और और आपकी मुख्य परीक्षा होगी इसके चयन के आधार इस आप लोगों का। इसमें इसमें कोई इंटरव्यू नहीं होने वाला है, ठीक है। यहाँ पे लिखा यही सब लिखा हुआ है। पेट का आपके पास होना चाहिए सर्टिफिकेट, स्कोर स्कोर कार्ड होना चाहिए, ठीक है। इसके अलावा लिखित परीक्षा है तो परीक्षा योजना पाठ्यक्रम, तो ये पाठ्यक्रम तथा लिखित परीक्षा ये पृथक से सूचित किया जाएगा। इसका नोटिस अलग से आएगा बाद में, जब UPSSSC चाहेगा तब। लिखित परीक्षा के संबंध में विशेष नोट, तो यहाँ पे पंद्रह गुना अभ्यर्थी बुलाए जाएंगे, ठीक है, दशमलव के दो स्थान तक। अभ्यर्थियों के लिए कुछ महत्वपूर्ण निर्देश यहाँ पे दिए गए हैं, इनको आप लोग चाहें तो पढ़ सकते हैं, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट चीज़ें दी गई हैं, आवेदन करना चाहते हैं इस भर्ती में तो इसको अच्छे से पढ़ लीजिएगा आप लोग। इसके अलावा ये सर्टिफिकेट दिए गए हैं इस वैकेंसी के लिए, कौन से सर्टिफिकेट आप लोगों को ज़रूरत पड़ेंगी और कौन कौन से सर्टिफिकेट आप लोगों को बनवा के रखने हैं, ठीक है। तो ये पूरी लिस्ट दे दी गई है, बाईस पेज का ये NOTIFICATION है पूरा। और ये आपकी भर्ती में OFFICIAL NOTIFICATION में जो भी जानकारी दी गई थी मैंने बिल्कुल शॉर्ट में आप लोगों को बता दी है यहाँ पे। बाकी विज्ञापन भी आप लोगों को जल्द ही देखने को मिलेंगे और अब आचार संहिता लगने से पहले और विज्ञापन आप लोगों को दो तीन विज्ञापन देखने को मिलेंगे, जिसमें आप लोगों को जेई, जेई, AGTA और फार्मासिस्ट का विज्ञापन मेन रूप से ये देखने को मिल सकता है। बाकी सकता है इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि आयोग को जारी करना है। मेरे पास न्यूज़ जो आती है उस हिसाब से आप लोगों को जानकारी दे देता हूँ। बाकी जो काम है वो आयोग को ही करना है, ठीक है। और ऐसे ही लेटेस्ट न्यूज़ अपडेट पाने के लिए आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। टारगेट विद SAH नाम से इतना सर्च करेंगे आप लोग तो ये टेलीग्राम चैनल आप लोगों को मिल जाएगा। यहाँ पे अपडेट पहले ही दे दी जाती है, ठीक है।